आप सभी का आपके अपने चैनल पर BA Study all Subjects। तो इसके आधार जैसे कि इसका नाम है इसी तरीके से आपके लिए सारे सब्जेक्ट जो है वो आपको पढ़ाए जा रहे हैं। तो आज की वीडियो में BA 1st semester की बात करेंगे। फर्स्ट सेमेस्टर में आपको जो इसकी बात होगी वो होगा History का पेपर हमारा, इन्हीं History का model paper कह सकते हैं। और जो एग्ज़ाम पेपर यूनिवर्सिटी ने दिया था 2023 में, तो वो किस तरीके से आया था उसकी चर्चा करेंगे आज। क्वेश्चन कैसे आएंगे, कितने प्रकार क्वेश्चन होंगे, इन सब की बातें करेंगे इसी में। और वीडियो को आप दोस्तों में लाइक से कर दीजिएगा, कमेंट में बताने की कोशिश कीजिएगा कि कौन सा वीडियो आप चाहते हैं। अभी तक मैंने English के अपलोड किए हैं, थर्ड का भी चलाया है और आपका फर्स्ट का भी चलाया है, और आज फर्स्ट सेमेस्टर में काफ़ी दिन से नहीं अपलोड किया है, तो मैं आज History का model paper बताएंगे आपके लिए इसमें एग्ज़ाम पेपर। तो देखिए कुल जो संख्या होगी क्वेश्चंस की वो होगी 11 यानी 11। टोटल प्रिंटेड पेज आपके 4 हैं, यानी 4 पेजों में काफ़ी आपका पेपर होगा। पेपर कोड हमारा ये है 42701, और ये आपका फर्स्ट सेमेस्टर एग्जाम 2023 की बात हो रही है। और पेपर आपका कोड ये रहा है नीचे 201, और यहाँ History यानी कि इतिहास, ठीक है। तो आज इतिहास की जो Question-Paper कैसा आया था, किस तरीके से आया, उसको सॉल्व करेंगे, हल करेंगे, आपके लिए समझाएंगे कि क्वेश्चन किस तरीके से आएंगे। तो बने रहिए अंत तक। बाकी प्लेलिस्ट अपलोडेड है English की, अदर सब्जेक्ट अगर आप चाहते हैं तो उसके लिए बताइएगा। तो देखिए अब समझ लेते हैं पेपर, क्योंकि किसी भी सब्जेक्ट की पढ़ाई करने से पहले अगर हम उस पेपर को अच्छे से जान लेंगे तो हमें पेपर के क्वेश्चन जो आंसर बनाने होते हैं तो उनको लिखने की आपको दिक्कत नहीं आएगी, समझने में प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इसका पेपर है ancient and early, early medieval History, यानी कि इंडिया, भारत का प्राचीन और शुरुआती भारत है, उसकी बात करेंगे इतिहास के अनुसार। ये आपका रहेगा 1206 तक, ठीक है, 1206 तक का इतिहास अब इसमें पढ़ेंगे फर्स्ट सेमेस्टर में। तो 3 घंटे का समय मिलेगा। सो क्वेश्चन जो आपके आंसर होंगे वो आपके मैक्सिमम मार्क्स 75 होंगे, 25 नंबर का आपका होगा मिड टर्म होगा, ठीक है। और इससे रिलेटेड मिड टर्म क्वेश्चन है, जो वीडियो है वो मिड टर्म की प्लेलिस्ट में अपलोडेड है, वहाँ जाकर देख लीजिएगा आके। और all attempt section as per instruction, इन सभी अटैम्प्ट आपको अटेंड करने हैं सेक्शन, और उसी सेक्शन के आधार पर जो दिए गए इंस्ट्रक्शन है उनके अनुसार ही आपके लिए क्वेश्चन को सॉल्व करना है। तो सबसे पहले आपकी बात करते हैं सेक्शन ए यानी कि खंड आ। इसमें very short answer type question मिलेंगे, तो ये क्वेश्चन आपके लिए प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे और कुछ क्वेश्चन हम आपको और भी देंगे लेटेस्ट। तो इसमें क्या रहेगा, अटेम्प्ट ऑल 5, 5 क्वेश्चन होंगे, आपको पांचों हल करने हैं, सॉल्व करने हैं, जिनके लिए प्रत्येक क्वेश्चन के लिए 3 नंबर होंगे। तो very short answer type question required not to 75 words, ठीक है।
यानी पचहत्तर शब्दों से अधिक जो है नहीं है। तो किन्हीं पांच प्रश्नों का उत्तर दीजिए। यहाँ देखिए Hindi में दिया हुआ है, प्रत्येक अर्धलघु उत्तरीय प्रश्न का आपका जो नंबर है वो तीन रहेगा। अधिकतम जो संख्या है यानी मैक्सिमम आपके जो शब्द हैं वो सेवेंटी फाइव पचहत्तर शब्दों में देना है। तो देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन है explain the meaning of history, यानी कि इतिहास का अर्थ क्या है उसे आपको बताना है, स्पष्ट कीजिएगा। क्वेश्चन सेकंड है आपका, देखिए ये पेपर आपका दो लैंग्वेज में है, Hindi English दोनों में है। तो जो English के स्टूडेंट है वो English के अनुसार अपने आंसर को एक्सप्लेन करेंगे, Hindi वाले वो Hindi को अपना क्वेश्चन को समझ के उसको Hindi में अपना आंसर लिखेंगे। Describe the emergency of Indus valley civilization, जो इंडस वैली यानी कि सिंधु घाटी सभ्यता है उसका उद्भव कब हुआ था, उसका वर्णन क्या है, उसके बारे में बताना है। अगला क्वेश्चन आपका जो थ्री है वो है आपका सिंधु घाटी सभ्यता के, ये तो बता चुका हूँ आपको। Explain Ashoka's concept of dharma, यानी कि अशोक का धर्म के बारे में क्या अवधारणा थी या क्या विचार थे वो आपको बताना है। तो ये वेरी शॉर्ट क्वेश्चन है। और English का वीडियो आप बहुत ज़रूरी देख लीजिएगा। फर्स्ट सेमेस्टर में अगर आप English लिए हुए हैं, जितने भी लोग लिए हुए हैं English, तो प्लेलिस्ट में आपको मिलेगा। सॉल्व पेपर कराया है मैंने, बताया है पेपर कैसे आएगा, तो उसे एक बार जरूर देखिएगा और दोस्तों में शेयर कीजिए, कमेंट भी कीजिएगा, अन्य साथियों को जोड़िएगा, अपने नए नए लोगों को जोड़िएगा। Describe the achievement of Kanishka, ठीक है, तो कनिष्क की जो अचीवमेंट हैं, जो उपलब्धियां हैं, उनके बारे में आपको बताना है। कनिष्क ने क्या क्या किया था, कनिष्क के द्वारा कराया गया कार्य है, ये सब आपको बताना है अपने आंसर में, लेकिन ओनली सेवेंटी फाइव वर्ड्स, पचहत्तर शब्दों में आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर आपका है five, illustrates the cases of invasion of the India by Turks. जो तुर्कों द्वारा आक्रमण यानी कि इन्वेजन आक्रमण क्या था, कारणों का आपको क्या करना है, वर्णन करना है। तो तुर्की जो आक्रमण हुआ था इंडिया पर, भारत पर, तो उस समय तुर्की के आक्रमण, तुर्क जो नागरिक थे उनका भारत पर आक्रमण करने के कारण क्या थे वो आपको बताना है। तो जैसे जैसे आपकी क्वेश्चन मिल रहे हैं इसी तरीके से आपको History की प्लेलिस्ट अपलोडेड है, History की प्लेलिस्ट भी ओपन कीजिएगा और उसमें कुछ कई वीडियो संख्या में अपलोडेड हैं, तो वहाँ से भी मिलेगा और नई वीडियो आपको मिलते रहेंगे। सेमेस्टर फाइव का सिलेबस अभी अवेलेबल नहीं हो पा रहा है स्टडी मटेरियल, इसलिए आपका वीडियो लेट चल रहा है। और अब मैं कुछ भी करूँ लेकिन फिर आपके लिए दो चार दिनों में आपको फर्स्ट जो फाइव सेमेस्टर है उसका वीडियो English का अदरवाइज किसी अन्य सब्जेक्ट के साथ में जरूर मिलेगा, तो आप लोग निराश ना हो। सेक्शन बी की बात कर लेते हैं, खंड खा है, शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन, इसमें शॉर्ट हैं, इसमें आपके लिए जो है कम से कम एक पेज का आंसर करना पड़ेगा। तो लिखा है कि attempt any two questions out of following, यानी किन्हीं दो प्रश्नों के आपको आंसर देने हैं, दो क्वेश्चन के आंसर लिखने हैं, जो कि आपका कितने का है, seventy point seven point five mark, यानी कि साढ़े सात नंबर का क्वेश्चन है ये, एक क्वेश्चन का नंबर साढ़े सात नंबर मिलेंगे। तो मैक्सिमम आपके कितना होना चाहिए, टू हंड्रेड वर्ड्स होना चाहिए, ठीक है।
आइए अब देखते हैं आपका जो क्वेश्चन है, फाइव ऊपर थे और सिक्स नीचे आ जाएगा। तो यहाँ देखिए हिंदी में भी दिया हुआ है कि निम्न में से किन्हीं दो प्रश्नों का उत्तर दीजिए। प्रत्येक प्रश्न में जो है साढ़े सात नंबर का है। अधिकतम शब्दों की संख्या जो है वो दो सौ, दो सौ शब्दों से अधिक आपको आंसर नहीं देना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका है, describe the causes of decline of the Harappan Harappan civilization, यानी कि इसको अगर पढ़ेंगे तो हड़प्पा पढ़ेंगे, ठीक है, हिंदी में। तो हड़प्पा सभ्यता जो थी उसके लिए देख लीजिए जाके। तो हमारा चैनल पुराना है Hemendra singh लेक्चर्स, तो उस पर भी उम्मीद करता हूँ आप लोग विजिट कीजिएगा। तो उसमें आपके लिए हड़प्पा से रिलेटेड जो मैंने पेट एग्जाम के लिए पढ़ाया था History, उसमें आपको इसके क्वेश्चन के आंसर मिल जाएंगे। हड़प्पा सभ्यता, सिंधु सभ्यता, मैंने उस पर सब पढ़ाया है, ठीक है। तो उसकी प्लेलिस्ट को ओपन कीजिएगा और उस प्लेलिस्ट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन है, through the light of rise Mughal emperor, Magadh emperor, Magadh emperor के उत्कर्ष पर प्रकाश डालिए। यानी जो मगध साम्राज्य था तो उसका जो बढ़ने का, बढ़ोतरी का क्या कारण रहा था, उस पर प्रकाश डालना है, समझाना है आपके लिए। क्वेश्चन नंबर हमारा एट है, describe the cases of rise of feudalism, यानी कि फेडरलिज्म यानी सामंतवाद। जो सामंतवाद जो उदय हुआ था उसका कारण क्या था, उसके कारणों की चर्चा करनी है। तो इस प्रकार हम दो सेक्शन कंप्लीट कर चुके हैं। बढ़ते हैं सेक्शन सी की ओर, यानी कि सेक्शन सी यानी कि खंड सा। तो खंड सा में आपको मिलेंगे लॉन्ग आंसर टाइप, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न मिलेंगे। इसमें आपके लिए फिफ्टीन मार्क्स हैं। तो लिखा है कि अटेम्प्ट ऑल क्वेश्चंस। देखिए पहला क्वेश्चन आपका था कितने नंबर का, पंद्रह नंबर का, तीन नंबर का था। दूसरा नंबर भी आपको कोई दूसरा सेक्शन भी आपके लिए पंद्रह नंबर का था, तो इसका मतलब तीस नंबर होगा ये बीस, ठीक है। अब बात करते हैं हम सेक्शन सी। इसमें भी आपको क्वेश्चन हल करना है, ऑल क्वेश्चन करने हैं। ईच क्वेश्चन फिफ्टीन मार्क्स, प्रत्येक क्वेश्चन के पंद्रह नंबर हैं। Required detail between five hundred और एट हंड्रेड वर्ड्स, यानी पाँच सौ से आठ सौ शब्दों के बीच में इसका आंसर होना चाहिए। निम्न में से सभी प्रश्नों के आपको आंसर देने हैं। प्रत्येक प्रश्न पंद्रह नंबर का है और पाँच सौ शब्दों से आपको उत्तर देना है, कम से कम पाँच सौ या फिर आपको एट हंड्रेड। तो देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपका यानी कोई क्रमांक नमा है और दीर्घ उत्तरी का पहला क्वेश्चन है। Describe the political, social, economic and religious condition of later Vedic period. यानी लेटर पीरियड वैदिक, उत्तर वैदिक काल, यानी कि जो वैदिक काल था, उत्तर वैदिक काल के जो समय में राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक दशा किस प्रकार थी, उनका आपको वर्णन करना है। तो इनके आंसर कैसे लिखेंगे आप, मैं वीडियो अगली वीडियो में बताऊंगा, जो कि आप ऑन बोर्ड पढ़ाएंगे हम ऑन कैमरा, तो उस पर ध्यान रखिए, बस आप थोड़ा कर लीजिएगा। तो अब देखिए आपको क्वेश्चन नंबर नमा करने में समस्या आ रही है, नहीं कर सकते हैं आप, उसको समझ नहीं आ रहा है, तो उसी का और अथवा में दिया हुआ है।
Throw light the achievement of Chandragupta Maurya. तो चंद्रगुप्त मौर्य की उपलब्धियाँ क्या थीं? तो नमा का और ये अथवा, इन दोनों में से आपको एक का आंसर देना है, ठीक है। तो जो लॉन्ग आंसर है प्रत्येक आपका वैकल्पिक आंसर है, यानी उसमें विकल्प दिया हुआ है आपका, चाहे तो आप मेन कर सकते हो या फिर और अथवा वाला कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर टेन हमारा है, why Gupta period is called golden period of ancient India history describe. यानी जो गुप्त काल था उसको प्राचीन इतिहास का स्वर्ण युग क्यों कहा गया या स्वर्ण काल क्यों कहा जाता है, इसके बारे में आपके क्या विचार हैं? तो ये भी पॉइंट डाल के हम बनाएंगे, जिसे हम बोलते हैं हेडिंग बनाकर। क्वेश्चन नंबर दस करने में आपको समस्या आ रही है तो आपको क्या करना है, ये और अथवा वाला देख लीजिए, ये कर सकते हैं आप लोग। Describe the achievement of Samudragupta, यानी समुद्रगुप्त की उपलब्धियां क्या थीं, समुद्रगुप्त ने क्या क्या किया था समाज के लिए, लोगों के लिए, उसके कार्यों के बारे में बताना है, ठीक है। उपलब्धियों का मतलब होता है कि किसी के द्वारा पब्लिक के लिए किए गए कार्य या उनकी भलाई के लिए किए गए कार्य, ठीक है, ये होता है उपलब्धियाँ। तो इस प्रकार से आप ये अथवा वाला कर सकते हैं। अब थोड़ा सा मैं आपका यहाँ पे समय ले रहा हूँ, उस समय इसमें आपको ये बताना है, थोड़ा सा सजेशन देना है कि प्रत्येक जो सब्जेक्ट मैं पढ़ा रहा हूँ, जो भी पढ़ा रहा हूँ, प्रत्येक वीडियो में उसकी प्लेलिस्ट का लिंक दिया होगा। अगर आपको अन्य वीडियो नहीं मिल सकते हैं तो आपको प्लेलिस्ट पर लिंक कर देना, टच कर देना, वहाँ से आपको उस प्लेलिस्ट के सारे वीडियो देख सकते हैं। और यदि आप लोग सिर्फ, आपको जैसे मेरे चैनल जुड़े हुए हैं, आप सिर्फ BAStudy all Subjects की वीडियो देखना चाहते हैं तो ऊपर एक स्क्रॉल करेंगे तो एक लिख के आएगा from BAStudy all Subjects, अगर उसे टच कर देंगे तो फिर क्रम वाइज मेरे ही वीडियो सारे आएंगे। तो आपने रिस्पॉन्स अच्छा दिया था, बड़े अच्छे नंबरों से बच्चे पास भी हुए हैं, तो ऐसे ही उम्मीद आप लोग बने रहिएगा अंत तक। अब आपका जो लास्ट क्वेश्चन है उसे देख लेते हैं। लास्ट क्वेश्चन में क्या है, evaluate the achievement of Harshvardhan. Harshvardhan की उपलब्धियों का मूल्यांकन कीजिए। देखिए इस क्वेश्चन को भी मैंने पढ़ाया है, जो कि पुराना चैनल है Hemendra singh लेक्चर्स, तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है उस पर विजिट कीजिएगा दोस्तों, जुड़िएगा, क्योंकि आपकी सबके कृ-, सहयोग से हमारा जो चैनल अभी चल रहा है BAStudy all Subjects मोनेटाइज हो चुका है। तो आई होप, मुझे उम्मीद है कि आप लोग उस चैनल को भी मोनेटाइज कराने में हमारी हेल्प करेंगे। तो जो इंटर की मैंने Hindi पढ़ाई है हर्षवर्धन राजश्री, तो इंटर में जो आप देखेंगे प्लेलिस्ट ओपन करेंगे तो वहाँ पर इसका हमने डिटेल में समझाया हुआ है आंसर, अभी वहाँ देख सकते हैं, बाकी वीडियो के माध्यम से भी आपको मिल जाएंगे। तो अभी आपका ये इलेवन आंसर था, क्वेश्चन था, अगर इसको समस्या आ रही है हल करने में तो इसमें भी आपका और अथवा दिया हुआ है, ठीक है, दिया हुआ है और, ठीक है, तो यहाँ पर इसे कर सकते हैं। क्या लिखा है, describe the origin of rise of Rajput, what were the cases of their defeat. जो राजपूत थे उनके उत्थान यानी उनके जन्म उद्भव का क्या कारण था, आपको वर्णन करना है, और उनकी जो डिस्ट्रॉय यानी कि डिफीट यानी हार के क्या कारण थे, तो ये बताना है। तो इस प्रकार से वीडियो आपका कंप्लीट होता है। तो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक कर जाइएगा, और फर्स्ट टाइम चैनल पे आए हों तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट में जरूर बताइएगा वीडियो कैसा लगा। और इसी तरीके से English का जो मैंने सॉल्व पेपर समझा दिया है, एग्जाम पेपर कैसा आएगा, तो उसे आप एक बार जरूर देखिएगा। Thank you.